ओम नमो भगवते वासुदेवाया प्रिवंधू पवित्र पुरुषत तम्मास में भगवत गीता का संगित्मे श्लोक पारायन का क्रम चल रहा है चटे ध्या के 20 श्लोकों तक का पारायने कर चुके हैं आईए स्यागे के श्लोक गाएं मेरे साथ गाएं आप सभी तेश्वा सनिष्चयन यक्तव्यों योगो निर्विर्ण चेतसा तंकल्प प्रभवान कामां त्यक्त्वा सरवान शेषतह मनसै बेंद्रियक ग्रामं विनेयम्यसमंततह शनै शनै रुपरमेतत बुद्ध्याध्रीति ग्रहीत या आत्मसंस्थं मनहकृत्वा नकेंचीदपिचिंतःत यतो यतो निष्चरती मनस्चंचलमस्थिरं ततस्ततो नियम्यतत आत्मन्येववशम्येत प्रशांतम नसम्येनं योगिनं सुख्धमुत्तमं उपैतिशांतरजसं ब्रह्मभूतमकलमशं यञ्जन्निवसदात्मानं योगिवीगतकलमशह सुखेन ब्रह्मसंस्परशं अत्यंतं सुखमश्णुदे सर्वभूतस्तमात्मानं सर्वभूतानि चात्मनी युक्षते योगियुक्तात्मां सर्वत्र समदर्शनहां युमं पश्यति सरवत्र सरवंच मैपश्यती तस्याहमन प्रनश्यामी सचमेन प्रनश्यती सर्वभूतस्तिदम्युमं बजद्ये कत्वमास्तितह सर्वथावर्थमानूपी सयोगी मैवर्थते आत्मउपम्येन सरवत्र समंपश्यति ओर्जुवन सुखम्वायदि दुखम् सुखम्वायदि वादुखम् सयोगी परमोमतः बहुत सुंदर भवान श्रीक्रश्य ने कर्मयों की निश्काम कर्म करता हुआ परभ्रह्म परमात्मा में ध्यान लगाता हुआ किस प्रकार कैसे उस परम मात्मा से जब साक्षात करता है तो क्या अनुभव करता है एक से बढ़कर एक श्लोक ध्यान की अवस्था में किस प्रकार साधक को यह अनुभवति होती है उसका विश्लेशन करते हैं अर्जुन को कि हे अर्जुन तम विद्यात दुख संगितम तम विद्यात दुख संगितम तम विद्यात तुम उस दुख संगितम तुम उस दुख संगितम को योग संगितम तम विद्यात तुम उस दुख संगितम को योग संगितम तम विद्यात तुम उस दुख संगितम को योग देने वाला है जो उसी को योग की संग्या दी गई है ऐसा जानो दुखों को दूर करते हैं संयोग का व्योग करते हैं उसी को तो योग कहते हैं उसको तुम योग जानो उसको योग संग्या दी गई है फिर कहते हैं कि सनिश्चयर यक्तव्यो योगो निर्वेर्ण चेतसा प्रफुलित मन से, सह निश्चयेन, सह योग है ऐसा, कि वह योग, ऐसा योग, जो दुख संयोग को वियोग कर दे, दुख समोह को दूर कर दे, अलग कर दे और फिर वह योग निश्चित रूप से निश्च ये निटी निश्चित रूप से अनिर्मिन चेत सा योगतव्य अर्थात हरशिचित से प्रपुलिद्मन से योग करने योग के है किये जाने योग के है उसका योग अवश्य करना चाहिए यह अर्थ है फिर कहते हैं ब्रवान आगे चोईस विशलोप में संकल्प प्रभवान कामान स्त्यक्त्वा सरवान शेशत ह। सरवान अशेशत ह। मूल शब्द रहेगा सरवान शेशत नहीं अशेशत ह। सभी को पूरी तरह से किनको कामना ओपा तो संकल्प प्रभवान कामान अर्थात सभी मन में उठनी वाली जो इच्छा हैं संकल्पों को और सभी कामनाओं को संकल्प से उपन होने वाली मन में उपन होने वाली सभी भोगों को इच्छाओं को क्या करके त्यक्त्वा त्याग करके सभी सभी इच्छाओं भोगों को पूरी तरह से त्याग करके अश इंद्रिय ग्रामु को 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 इंद्रिय ग्रा पूरा नहीं हो रहा इसलिए इस अर्थ को लेते हुए आगे-आगे बढ़ेंगे 25 वश्लोग क्या के ताहि देखते हैं अरुत्व संदि टूटे की हाँ शनई शनई उपरमेत धीरे धीरे उपरत हो जाए उपरत होना चाहिए अटना चाहिए बुद्ध्या धृति ग्रहित आया कैसे बुद्धी से ध्रती से ग्रहित बुद्धी से ध्रती से ध्रती से ग्रहित बुद्धी से ध्रती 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 से अपने आत्मा आत्मसस्त मन को आत्मा में करके अत्मा सच्छद करके मन को आत्मा में स्थित करके यह कैंपर प्रतिइपादन किया योग की जो परम उच्छो कोटी क्या उस्ताइस ध्यान की उसमें कि अर्थादं योग की इस साधना में 감사 compliqué प्रकार कहीं भी न जाए उसको धीरे-धीरे बड़ा आगे आने वाले श्लोकों में भी यही प्रतिपादम किया यह अभ्यास है यह अभ्यास करना ही तो योग है चार ओर से लोग देना किसी एक विशे में लगा देना आत्मा में सिद्ध कर देना और कुछ चिंतन नहीं करना चाहिए किंचिद भी न चिंतन चाहिए साथद को किसी प्रकार से योगी को किसी प्रकार से कोई चिंतन नहीं करना चाहिए 26 श्लोक में कहते हैं यतो यतो निश्चरदी यतो यतो जैसे जैसे जैस यता यता का बतलब जिस प्रकार निश्चरी का तद पर यह चलता है कहां चलेगा मन? विशयों में अर्थाद जाता है बाहर ततस्ततो नियम्ये तत आत्मन्ये वबशम्नये मन का सुभाव है इंद्रिय के पीछे जाना तो यह चंचल मन अस्थिर मन जैसे जैसे इस कारण से बाहरी विशयों की और भागता है ततस्ततः ततः ततः ऐसे ततस्ततो वैसे वैसे जैसे जैसे वैसे उसको नियम्ये तत वशमे करके क्या करना चाहिए आत्मन्ये वशम्नये अपने आत्मा में ही उससे वहां से हटा करके अपने मन उस आत्मा के वश्मे करना चाहिए लाना चाहिए कैसे जाए तो ये भगवान कृष्ण द्वारा बताई गई ध्यान की कुछ विधियां है संकल्प से सिद्धी बहुत कठें है लेकिद इस प्रकार की करने से फिर व्यक्ति अभ्यासी हो जाता है और निश्चित रुप से उसके अंदर वो परम भ्रम कानुभव कर सकता है कहा भी गया है कि मन चंचल और अस्तिर है जैसे जैसे वो बाहरी विश्यों में जाता है तुजन तो उसको वहां से हटा करके अपने आत्मा में करो और जन आगे क्या कहते है देखे यहाँ योगी के लिए भगवान क्रिष्ण ने उस सुख का प्रतिपादन किया है कहा है कि सुखम उत्तमम उत्तमम सुखम उपईती योगी को उत्तम सुख की प्राप्ति होती है उपईती की प्राप्त मिलता है कैसे योगी को उत्तम सुख मिलता है एक बीच में शब्दा आया है ही एनम येनम इस योगी को ही एनम योगिनम उत्तमं सुखम उपईती परंतु कम योगिनम यह प्रशांत मनसं यह शांत रजसं यह भ्रह्म भूत कल्मशं योगी वर्तते तम योगिनम है अर्जन जो योगी प्रशांत मनवाला है प्रशांत मनसं योगिनम उत्तमं सुखम प्रापईती अर्जनान पुनः जिसका मुन शान्त है पुनः कह गया है दूसरी पंक्तिय में शबत देख्या यदर्फ कर सिसका गया है नृजी ना फार भौन हो गया है इतार जी स्थिर होगा तो शांत हो गया है ऐसे योगी को उत्तम सुथ मिलता है और फिर ब्रह्म भूतम जिसका रजोगुन शांत हो गया और ब्रह्म भूत हो गया है ब्रह्म में इस रजोगुन के नश्ट होने से जो ब्रह्म में स्थित हो गया है ब्रह्मी भूत हो गया है ऐसे लिखा है Kalmasham लेकिन सामान्या काषिग वेञ जि अर्सवर के मिलन से क्या हूँ गया भृम्मभूतमकलमं ये संस्कृत की स्वादिक तोड़ी सी समय जनकरिया जो व्याक्रण नहीं जानते हैं वे साधक ध्यान बे भ्रम्मभूतमकलमस अकलमशम मुल्चब दें निए अकलमश का मतलब आकलमश हुं प्याए अकलमश को मिलता है है अर्जन को तुम सुक किसको मिलता है? 2800 श्लोक के फिल कहते हैं भगवान श्री क्रेश्णा इस श्लोक का आप पाट करें मेरे साथ फिल से. पारहन करते हुए अनुष्टो या कोई भी संद हो. एक बाद आप ध्यान दें कि बीच में जो विंजन है जहां आठवा आक्षणा आ रहा है वहाँ आप उसको उच्चान कर सकते हैं. जैसे मैंने भी कहा सुखेन ब्रह्म संस्पर्शम अगला शब्द केले लिए अत्यान तम सुखमाश्णू दे आठ यहां आगए. आठ होने चाहिए नहीं, आठ आठ उच्चान करें तब अनुष्टव बनेगा. अब अगर इसको कैसे कहेंगे सुखेन ब्रह्म संस्पर्श अध्यान तम सुखमाश्णू दे थोड़ा सा रुक करके यति-गति के साथ बोलेंगे तो फिर वो अत्यान तमाएगा. एक साथ बोलेंगे तो अत्यान तम बोंदी जी लेकिन अनुष्टू पर आठा टक्षर है अश्टू रुद्धी कहते अनुष्टू को. युझन रखत लगाता हुआं युझन युझन यवं सदा आत्मान युझन युझद शत्र लगाएं इसमेंई युझन अथत लगाता हुआ है यल्ध रुद्ध हुआं युझन मन को हमेशा अंदर लगाता हुआ, अपने अंदर आत्मा को आक्मा में लगाता हुआ, क्या करेगा, सुखेन ब्रह्म संस्पर्षम अत्यांतम सुखम अश्नुते, सुख से, असानी से, ब्रह्म संस्पर्ष, अर्थात हुआ, ब्रह्मानुभव को, ब्रह्म का सस्पर्ष करता ह ब्रह्मु को अनुभु करता हुआ अत्यांतम महत अधिक अपरिमित सुख प्राप्त करता है आसानी से ब्रह्मु को अनुभुत करता हुआ अत्यांत सुख प्राप्त करता है यह द्यान की जो कृष्ट वस्ता होती है यहां साथक को ऐसे वह अंदर ब्रह्मु अपने अंदर दिखता है अनुभव दिखता है असा भगवान कृष्ण कह रहे हैं सर्वभूत अस्तमात्मानम सर्वभूत आनिचात्मनी युक्षते युग युक्तात्मा सर्वत्र समधर्शनहां बड़े असमधर्शनों कि ये भी 29 स्वाएकोन त्रिंशत इति तरिंशत में एक नहीं है इसलिए एक और तरिंशत औन Whenever 29 recognized olmayैं के अनका ताप्रियर्यवाई है उनमें नी प्रति अलन्नी उन नुन हो जाता है और दिख कभ़़व मैंत के अधिक निउन आधन हैं तीसमें üç में इक रहते बीज बीज मैं मेरी आदत है मैं संस्क्राइब की वित्पतियां भी करता जाता हूँ सर्वभूतस्थम आत्मानम सरभूता निचात्मा जो योग युगता आत्मा दूसरी पंक्ति में शब्द है योग युगता आत्मा योग से युगता आत्मा है जिसकी योग्रिष्चित्वरती निरोदो ऐसा जो योबी है उतक्रिष्टी होगी जिसका आत्मा ही योग युगत हो गया है ऐसा सरवत्र चार और जिसकी दृष्टी समदृष्टी होगी है समदृष्टी से देखता है जो कैसे देखता है इक्षते देखता है ऐसा संदर्शी युपता आत्मा चार और सरभूतस्तम आत्मानम अर्थात संपूर्ण भूतों में आत्मा को सरभूतस्तम आत्मानम सभी भूतों में आत्मा को और सब भूतों को आत्मा में दिखता है आत्मा में सभी भूतों को दिखता है और आत्मा को सभी भूतों में और सभी भूतों को आत्मा में भूतिती प्राणी आगे तीस वाप पराणकत तीस विश्लोग का पराणकते हैं योवां पश्यति सर्वत्र सर्वां चमई पश्यति तस्याहमन प्रणश्यामी सचवेन प्रणश्यति यह बगवन क्रिश्ण प्रणिष्वति है अर्था जो सर्वत्र मुझको और सब को मुझ में देखतün मुझको सब में और सब को मुझमें देखता है तस्य हमनो प्रनश्यामी मैं उसके लिए नश्ट नहीं होता हूँ सच मेन प्रनश्यती वह भी मेरे लिए नश्ट नहीं होता है यहां प्रनश्यति अर्थ का प्रनश्यति और प्रनश्यामी भगवान अहम न प्रनश्यामी सान प्रनश्यति लेकिन जो गीता के टिकाओं में भक्ति महरगी श्री संप्रताय के प्रवर्तक रामानुजा चाले है उन्होंने प्रणश्य अतिकार्थ एकदम अलग अर्थ मिलिया है कि वो ऐसा जो साधर्ख जो मुझमें देखता है सबको मुझमें, मुझमें सबको वो मेरे लिए अदृष्य नहीं होता है ऐसा कहा है उन्होंने तो ये ठीक बैठता है अलग-अलग भाष्यगारों ने इन शब्दों को व्याख्यान इटिकाएं भाष्यगरते हुए भगवान के आशे को और अधिक मधुर्दा से स्पष्ट किया है श्री संप्रदाय ये भक्ति मार गहे उस पर इस लोग की इस प्रकार सुंदर व्याख्या हुई है जो युक्ति संगर बेढ़ जाती है ऐसा लगता है तो नश्ट होने का भाव नहीं है लिखा है भले लेकिन भाव क्या है अद्रश नहीं होना न तो मैं उसके लिए अद्रश होता हूँ न वह मेरे लिए अद्रश होता है सामने होते हुए भी ये भाव आगे देखें सर्वभूतस्तिदम्योमाम भजत्येकत्वमास्तितह सर्वथावर्दमानूपी सयोगी मैवर्दते यह अधुमदुरश लो कहा अयम सर्वभूतस्तिदम्योमाम भजत्येकत्वमास्तितह भजती एकत्वमास्तितह एकत्वमे आस्तित यह योगी यह Wisconsin लिखा यह यहा पुर शब्द है जो एकत्वमें श्तित हो करके इकत्वभाव में श्तित हो करके सब एक है सरवकलविदंब्रम्म ऐसा आनुष जिसको गया है इसे एकत्वभाव में श्तित हो करके जो योगी सабी प्राणियों सरभूर्ति स्थितम सभी प्राणियों में स्थित मुझको माम मुझको बजता है माम बजती यह नसंदियों भी यह बजती एकत तो बजती एकत अर्थात एकत भाव से श्थित होकर के जो योगी सभी भूतों में सभी प्राणियों में मुझको स्थित मुझको बजता है उसे प्रजंट में प्रॉज़ेंम से नहीं हैं बरत्ता हुआ। वृत धात हुए। होना बरत्ना वहासरवत्र बरत्ता वॉख व्यवार करता हुआ। descon APP मौईरद धे। ऐसा योगी boy 4 और बहले व्यवार करता है वरत्ता फार मेरत अंदर इस प्रकार एक और श्लोक देखते हैं जो आज का अनुस्वार का उच्छा में होगा यह श्लोक की खासियत है यह तो खुश्रुती है हम श्लोक बनते हुए जहाँ अनुस्वार है वहां उसका उच्छान करें विसर्ग का उच्छान करें और एक बात ध्यानदे की जहाँ संबोधन है संबोधन करता कर्म करन संप्रदान सबतमी के बाद जो आठवी पंक्ति होती है उसको अश्टमी नहीं कहते हैं उसको संबोधन ही कहते है वहाँ पर मात्रा हरस्वई होती है वहाँ भी सर्ग नहीं लगता है दियान दें इसलिए अर्जुन प्रतमा में तो अर्जुन हाँ आता है लेकिन संबोधन का ये अर्जुन है इसलिए यहाँ के वह अर्जुन लिखा है वरना ये ये प्रतमा में होता तो अर्जुन हाँ अर्जुन हाँ अर्जुन हाँ ये होता तो प्रतमा की दर लगता है के लिए लेकिन वहां विसर्ग नहीं होगा आत्मा उपम्यन आत्मा उपम्यन भगवान कृष्ण अरजुनम कते है कि यह हे अरजुन अरजुन संपोधन पहले आ जाएगा हे अरजन आत्मा उपम्मेन, आत्मा की उपमा से आत्मा की तुलना करते हुए, आत्मा की तरह सर्वत्र समंपश्यतियह, जो सर्वत्र समंपश्यतियह, समान देखता है, किसको सुखंवा यदिवा दुखंप, सुख और दुख को आत्मा उपम्मेन, सर्वत्र समंपश्यति, स दुखम यदिवा दुखम बाप, जो सुख और दुख को आत्मा की तरह, आत्मा की उपमा से आत्मा से तुलना करते हुए, आत्मा के उपम में से जो सर्वत्र सुख और दुख को समान देखता है, सायोगी परमो मता, वह योगी परम है, यहां पर माना गया है, मताहिती कहना ह सायोगी परवो मताब महानुष्णों के यह गीता की जो आत्मा उपंव में दृष्टी है यह भारतिय संस्कृती भारतिय दर्शन का यही तो महान है सर्वसाइश्ण पूरे अयमनीज़ परवेती करना लकुछेते सामुदार चलेता नंतर असुदेवकुटन पकम सबको एक दृष्टी से देखना क्या यह भारतिय दर्शन की कितने दृबत विशुष्टा है इसको हम थोड़े से इस प्रकार समझें कि जैसे मैं किसी का पुत्र हूँ पिता हूँ, भाई हूँ, बतिजा हूँ, चाचा हूँ, मित्र हूँ ऐसे ही दुसरे भी तो है, जैसे सुक और दुख मेरे हैं, वैसे ही सुक दुख दुख दुसरी के भी है जो सुक दुख मुझे अनुपोते हैं, वही सुक दुख दुसरी को भी अनुपोते हैं ऐसा अनुभव करने वाला परम्योगी है इस प्रकार के भाव अगर आ जाएं तो क्या कहना फिर से ये धर्ती स्वर्ग बन जाए तो हमारे रिश्यों ने कितना महान कारी किया है आज के बातावरण में इस लोक की बहुत आवश्चता है जब धर्म के नाम पर जाती के नाम पर भाशा के नाम पर इंसान एक दुसरे के खून का प्यासा हो गया है यह आत्म उपम में दृष्टी कहां चली गई भई भगवान क्रिश्टी कह रहे हैं सामन्य योग करना यह तो ठीक है तो हम शरिल संचालन को योग नहीं कह सकते हैं योग तो यह है जहां आत्म उपम में दृष्टी से दुसरे के सुख दुख को अपनी तरह देखे वह परम योगी है उत्ष्ट योगी है तो बार बार आज की दशा हमें आती है आज के इस इंसान को यह क्या हो गया इसका पूराना प्यार कहां पर हो गया तो यह गीत स्वर्गी प्रदीप का यह गीत बरबस इस प्रकार हमें याद दिला दे कि वह भाव कहां चला गया मनुश्वा राकिन इंसान जाना कहां चाह रहा है तीन स्तर रखे हैं देवत्व, मनुष्यत्व, पशुत्व तो मनुष्यों के लिए तो लक्षत देवत्व ही है नीचे पशुत्व है अगर हमने मानुता खोदी तो हम नीचे चले जाएंगे पशुत्व को प्राप्त लेकिन पशुत्ता से भी नीचे जा रहा है वर्तमान वातावरन तो ऐसा लिख रहा है आज का वातावरन तो पशुत क्यों कि पशु बेचारे देशकाल का अतिक्रमन नहीं करते हैं वो अपने समय के चक्र में बंदे रहते हैं तो ये आज के वातावरन में वर्तमान वातावरन में वेश्विक वातावरन और किसी एक विशिष देश विशिष का नहीं के लिए नहीं है चारो बहुत पादे है ये श्लोक मुझे यहां कहना होगा कि आत्मों पर में दृष्टी आई तो गीता के सरवश्रेष्ट भाष्यकार है श्रीपात दामोदर साथ वलेकर महाराष्ट के हुआ उन्होंने पुर उशार्त गोदरी डिका पर इस श्लोक की व्याख्या करते हुए वाजस नहीं सही था यजुरुवेद की जो वाजस नहीं सही था उसका चोतिस्वा सुक्त है जिसका नाम है शिव संकल्पसुद है उसकी छेचे मंत्रों की बड़ी अध्भुत व्याख्या करते हुए इस श पहला मंत्र जजचाक्रतो दूरम उदय थी, उस मन की बात बताई ये, जो मन जागने पर दूर तक चला जाता है. जजचाक्रतो दूर उदय थी, तदू सुप्ता वस्था में भी वैसी स्थी थी. विर्ति सोता है तो भी स्वापनों में नमारूं कहां विचरन करता है उसका मन किस देश में चला गए आज उस देश में कलो उस देश में कि जागने पर भी साथ समंदर पार चला जाता है और सोने पर भी और फिर जोति शाम जोति रेकम दुरंगम दूरस्थित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्षित्ष अंतिम जो इस श्रीव संकल्प सुप्त का अंतिम मंत्र एछटा वो कहता है सुशारती रश्वानिवयन वनुष्यान ने नियते भीश विर्वाजिन अईवा हिर्ट्रतिस्थम जजिरम जविष्थम तन्मे मनहशिव संकल्प मस्तु बड़े अच्छित उप्मा किये यहां जैसे यह इस मंत्र में उप्मा है वैसे ही उसमें सुशारती सुप मने उतकृष्ट सारती जिस प्रकार कुशल सारती अश्वानियते घोडों को नियंतृत करता है कैसे लगाम से घोडों को नियंत्रित करता है और रत को नियंत्रित करता है रत को अच्छी तरह से चलाता है प्रत्यान चासे मन रुपी प्रत्यान चासे ये हमारा शरीर भी वैसे ही चले विशे रुपी मारगों में इंद्री रुपी घोडों के द्वारा पुर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर् अब्ध्यम से इसलिए इस प्रकार की पारायन की इच्छा हुई और हम कल फिर आपके सामने पसित होंगे ओम नमो भगवते वासुदेव आजाद